यह कोई मामूली संयोग नहीं था कि 20 फरवरी को जिस दिन राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा की Raebareli में एंट्री होती है, उसी दिन सोनिया गांधी राजस्थान से राज्यसभा के लिए चुनी गई। ये सोनिया के संसद में एक सदन से दूसरे सदन में जाने के बदलाव का प्रतीक था। इसके साथ ही Raebareli में एक जगह खाली हो गई थी, जो कठिन मंथन के बाद राहुल के नामांकन के साथ खत्म हुई। राहुल का अमेठी से Raebareli में आना और kishorilalsharma का निर्वाचन क्षेत्र प्रबंधक से उम्मीदवार के रूप में प्रमोशन होना, इन सभी ने अंतिम क्षण में कांग्रेस में विचारशीलता के मंथन को दिखाया। इस गहरे मंथन ने राजनीतिक उद्देश्यों के साथ उपलब्ध विकल्पों को एक साथ लाने के मुश्किल काम को पूरा किया। अंत में कांग्रेस अपने पैरों पर खड़ी होने में कामयाब रही। यह यूपी के Raebareli में नामांकन के दौरान राहुल गांधी को लेकर भावनाओं और लोगों के समर्थन को देखने में सामने आया। यूपी को कभी गांधी परिवार के गढ़ के रूप में जाना जाता था, लेकिन पिछले दो दशक से यह एक वास्तविक चुनौती बन गया है। 2024 के जनादेश से पहले कांग्रेस के लिए दुनिया को उलट-पुलट कर देने वाली सभी चीजों की तरह उत्तर भारत में दिसंबर में विधानसभा चुनावों में हार ने उन रणनीतिकारों के बीच संदेह को फिर से जगा दिया जो दोनों सीटों पर पार्टी के दावे को मजबूत करने के लिए एमपी और छत्तीसगढ़ में जीत का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। लेकिन दो महीने के भीतर जैसे ही राहुल की यात्रा वीआईपी इलाके में पहुंची और जोरदार स्वागत हुआ, कांग्रेस निराशा से आशा की ओर लौट आई। धारणा यह थी कि प्रियंका गांधी वाड्रा Raebareli में मां सोनिया की जगह लेंगी, जबकि राहुल वायनाड के बाद अमेठी से दूसरी सीट से चुनाव लड़ेंगे। ये सुनने में जितना आसान लग रहा था, यह उससे कहीं अधिक जटिल काम साबित हुआ। हालांकि चर्चा दो महीने तक चली, लेकिन पता चला कि दोनों भाई बहनों में से कोई भी चुनाव लड़ने का इच्छुक नहीं था। राहुल के मन में वायनाड को खाली करने की संभावना के बारे में संशय था, जो 2019 में अमेठी हारने पर उनके साथ खड़ा था। वहीं प्रियंका जाहिर तौर पर संसद में एक और गांधी के विचार के खिलाफ थी। यहीं पर प्रमुख मल्लिकार्जुन खड़गे के नेतृत्व में कांग्रेस नेतृत्व ने भाई बहनों पर दबाव डालना शुरू कर दिया कि उन्हें यूपी से चुनाव लड़ना चाहिए। राहुल पर दबाव डाला गया कि Raebareli को नहीं छोड़ा जा सकता, क्योंकि यह एक पारिवारिक विरासत का प्रतिनिधित्व करता है जिसकी शुरुआत फिरोज गांधी से हुई। फिरोज गांधी ने उन्नीस सौ बावन में आजादी के बाद पहले चुनाव के लिए इसे चुना और 2024 तक सोनिया गांधी इसका प्रतिनिधित्व करती रही। सूत्रों ने कहा कि प्रियंका देर तक नाराज रही, इस सप्ताह की तरह उसे भी लड़ाई लड़नी चाहिए। चिंता यह थी कि अगर राहुल Raebareli चले गए तो बीजेपी और स्मृति ईरानी एक रेडीमेड अटैक लाइन के साथ उतरेगी कि वह अमेठी से भाग गए। स्मृति ईरानी अमेठी से पिछले चुनाव में उनकी प्रतिद्वंदी थी। वहीं कुछ लोगों का मानना है कि अमेठी में प्रियंका महिला बनाम महिला प्रतियोगिता के रूप में एक बेहतर रणनीतिक पैंतरेबाजी साबित होगी।
जैसे कि कई परिवर्तन पर्याप्त नहीं थे। सहयोगियों और कार्यकर्ताओं ने गांधी भाई बहनों को कमान संभालने के लिए अपना दबाव दोगुना कर दिया। चेतावनी दी कि कोई प्रदर्शन नहीं करने से ये धारणा टूट जाएगी कि पार्टी ने असंभव माने जाने वाले 2024 में चमत्कारिक ढंग से कामयाबी हासिल की है। अयोध्या के बाद बीजेपी के खिलाफ मुकाबले में उतरना था, लेकिन जैसे ही प्रियंका अपनी राय पर अड़ी रही, राहुल को यूपी में अकेले चुनाव लड़ने के लिए संघर्ष करना पड़ा। यहाँ तक कि सीट की पसंद को तय करने के लिए पारिवारिक विरासत का मुद्दा भी चर्चा में रहा। अंत में अनिच्छुक राहुल कई समीकरणों को संतुलित करने के लिए Raebareli से चुनाव लड़ने के लिए सहमत हुए। साथ ही कांग्रेस, जिसके पास अतीत में सतीश शर्मा जैसा कोई पारिवारिक मित्र नहीं था, को निर्वाचन क्षेत्र प्रबंधक के एल शर्मा पर भरोसा करना पड़ा। शर्मा पिछले चार दशकों से कैडर और रणनीति का प्रबंधक कर रहे हैं। इस अवधि के दौरान देरी का एक कारण ये था कि राहुल और पार्टी सावधान थे कि इस मुद्दे पर कोई भी सार्वजनिक बहस वायनाड में मतदान समाप्त होने के बाद ही आयोजित की जाए, ऐसा ना हो कि इससे केरल में मतदाता नाराज हो जाए। भविष्य में भी वायनाड को खाली करना आसान नहीं होगा, क्योंकि कांग्रेस 2024 में केरल विधानसभा चुनावों की तैयारी कर रही होगी। केरल कांग्रेस के लिए प्राथमिकता है, क्योंकि प्रतिद्वंदी वाम दल 2021 में एक अभूतपूर्व कार्यकाल जीतने में कामयाब रहे। इससे राज्य कांग्रेस में संकट पैदा हो गया। यहाँ मौके की तलाश में बैठी बीजेपी किसी भी तरह की शुरुआत के लिए पुरजोर कोशिश कर रही है। भाजपा की इस आलोचना के बावजूद कि राहुल अमेठी से भाग गए, गांधी परिवार के लिए अपने पूर्व क्षेत्र में दांव ऊंचे बने हुए हैं। के एल शर्मा के साथ और खचाखच भरी भीड़ के साथ प्रियंका ने अमेठी में नामांकन रैली में कहा कि वह 6 मई को वापस आएंगी और चुनाव के अंत तक वहीं डेरा डालेंगी। जैसे जैसे दिन बीतेंगे ये स्पष्ट हो जाएगा कि शर्मा के उम्मीदवार होने के बावजूद ये चुनाव गांधी परिवार का है।